दोस्तों आप सभी का स्वागत है NAVYA Construction के और एक Video में। दोस्तों आपके पास अगर अठारह बाई पैंतालीस यानी कि आठ सौ दस स्क्वायर फीट की ज़मीन है, प्लॉट है, तो आप किस तरीके की प्लान कर सकते हो मैं मैं बताने वाला हूँ। ये जो मकान आप देख रहे हो इसकी जो फ्रंट अठारह फीट है और इसकी गहराई जो है पैंतालीस फीट है। तो अगर आपके पास आठ सौ दस स्क्वायर फीट और इसी डायमेंशन के प्लॉट एरिया है तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि उस चीज़ में इतनी ज़मीन में क्या क्या चीज़ निकाल सकते हैं, इसकी elevation किस तरीके की निकाल सकते हैं। आपको घुमा के देखा दिखाता हूँ इसका फ्रंट elevation एक बार। दोस्तों मकान का फ्रंट elevation कुछ इस प्रकार से है, देख सकते हैं आप। बड़े ही खूबसूरत मकान है, बहुत ही खूबसूरत मकान है। दोस्तों ये कॉर्नर का प्लॉट है, अठारह फीट फ्रंट है और गहरा इसका पैंतालीस फीट है। और अभी इस मकान में चुनाई, प्लास्टर, Structure और फ्लोरिंग के साथ साथ अंदर सिंगल कोट पुट्टी और आउटर में वन कोट वाइट सीमेंट या फिर वाइट वॉश हो चुका है, देख सकते हो आप। आपको दिखाऊंगा अंदर से। और इस मकान के जो अभी तक का खर्चा एक्सपेंस है वो मैं आपको बताऊंगा। मकान के कार्य किस प्रकार से किया गया है, फ्लोरिंग किस तरीके से किया गया है, किस तरीके की इसमें डिज़ाइन लिया गया है अंदर की, और क्या क्या प्लान किया गया है नीचे के फ्लोर में, फर्स्ट फ्लोर में क्या प्लान है, टावर पे क्या प्लानिंग किया गया है, सारी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा घुमा के इस Video में। और आप एक आइडिया लगा सकोगे इस Video को देखते हुए कि आपके पास अगर अठारह बाई पैंतालीस के प्लाट साइज के प्लॉट है तो आप इसमें इस प्रकार का डिज़ाइन आप प्लान कर पाओगे और इस तरीके का काम भी करवा पाओगे। इसमें फॉल सीलिंग भी हो चुकी है, आउटर में वुडन टेक्सचर में पी वी सी फॉल ceiling हुई है, अंदर लेकिन जिप्सम फॉल सीलिंग हुई है। सारी चीज़ें हम डिटेल में बात करेंगे। मकान की ये रोड साइड है, मेन रोड साइड है और फ्रंट इसमें सब रोड साइड में है। साइड व्यू भी एक बार आप देख लीजिए अच्छे से, और फ्रंट व्यू भी इसमें दिख रहा है तो फ्रंट व्यू भी आप एक बार देख लीजिए। अब चलते हैं दोस्तों अंदर, अंदर क्या क्या चीज़ें हैं सारी चीज़ें कवर करेंगे जैसे हम कवर करते हैं सारे Video में। दोस्तों सबसे पहले तो मकान के ये जो फ्रंट है, फ्रंट के लेफ्ट हैंड साइड से आपको अंदर जाने के लिए रास्ता रखा गया है, मेन गेट लग चुका है और मेन गेट से होते हुए आप देख सकते हो ये कुछ पोर्च है, जैसे कि आपको मैं दिखा पा रहा हूँ। अभी ये पोर्च है और पोर्च में ही नीचे जो है वाटर टैंक बनाया गया है, देख पा रहे हो आप। और पोर्च के साइड में ये जो जगह कुछ छोड़ी गई है ये गार्डन पर्पज से छोड़ी गई है, गार्डनिंग के लिए। यहाँ पे मट्टी फिलिंग होगी, मट्टी फिलिंग होने के बाद जो है इसमें पौधे जो भी प्लांट्स वगैरह है वो इसमें लगाया जाएगा।
देखिए बाउंड्री वॉल की हाइट जो रखी गई है, इसमें मैंने इससे पहले भी एक वीडियो मेरे चैनल पे है, आप देख सकते हो बाउंड्री वॉल की हाइट कितना क्या रखना है उस हिसाब से। ये देखिए मैंने बताया था आपको पाँच से छः फीट की हाइट होनी चाहिए। मेन जो फ्रंट हमारे बाउंड्री वॉल होती है, इसमें इन्होंने पाँच फीट रखा हुआ है बाउंड्री वॉल, देख पा रहे होंगे आप कुछ। दोस्तों जैसे ही अपन पोर्च से होते हुए अंदर की तरफ जाते हैं, ये कुछ फ्रंट गेट है। फ्रंट गेट देख सकते हो आप, फ्रंट गेट जो है सागवान के फ्रंट गेट चौखट लगवाई गई है इसमें। और इसके ऊपर एक आपको जो है लोहे की ग्रिल देखने को मिलेगा। उसी के ऊपर पोर्च एरिया के ऊपर वही मैंने जो बताया था, बाहर वुडिंग टेक्सचर में पी वी सी फॉल सीलिंग हुई है। मेन गेट के साइड में बड़ा सा आपको एक खिड़की देखने को मिलेगी। खिड़की वही लोहे के जो है जाली, उसमें जो ग्रिल लगी गई है लगाई गई है और दस एम एम के रॉड से लोहे की ग्रिल लगाई गई है। और इसके साइड्स में ग्रेनाइट के पैनलिंग की गई है। पैनलिंग की भी एक वीडियो मैं लाऊंगा आपको स्पेशली देखने के लिए। आ गए हम दोस्तों हॉल में, देख सकते हैं हॉल की साइज क्या है। हॉल की जो साइज है ऐसे में तेरह फीट है और घरान में यानी कि जो है लंबाई में आपकी जो है चौदह फीट छः इंच तकरीबन है। और हॉल से ही जो है मेन गेट के तरफ जो है आपको मिलेगा एक बेडरूम। बेडरूम के साथ ही जो है आपको एक अटैच टॉयलेट दिया हुआ है। इसमें अभी रह रहे हैं मजदूर, इसीलिए मैं आपको इसको दिखा नहीं पाऊँगा, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ आपसे। और अंदर के जितने भी आपके दरवाजे हैं, देखिए दरवाजे में इन्होंने प्लाईवुड से जो है डोर पैनलिंग किया हुआ है। दोस्तों ये हॉल में आपको टॉयलेट देखने को मिलेगा, कॉमन टॉयलेट जिसे हम कहते हैं, कॉमन टॉयलेट है। कॉमन टॉयलेट दिखाता हूँ मैं आपको। कॉमन टॉयलेट में एक चीज़ आप देख पा रहे हो, जो टाइल है, टाइल बिल्कुल स्लैब तक यानी कि पूरे छत तक टाइल लगाई गई है इसमें। और एक वेंटिलेशन के लिए ये देख सकते हो आप रोशनदान यहाँ पे रखी गई है। कंसील्ड फिटिंग की व्यवस्था है इस टॉयलेट में। आपके पास अगर बजट है आप भी कोशिश करें कि फ्लोर तक टाइल्स लगाएं। इसमें दो तीन चीज़ सही रहती है, जो आपकी सीढ़न वगैरह दूसरी चीज़ ऊपर की जो भी वॉश वगैरह बाथरूम की गंदगी होती है तो आप उसको गीले कपड़े से, कॉलिन से, किसी भी प्रकार के जो है क्लीनर से साफ कर सकते हो। दोस्तों थोड़ा सा आगे आने के बाद आपको ओपन सेटअप में किचन मिलेगा देखने को। यह है इस बंगले का किचन, देख पा रहे हो आप। किचन में ये साइड वाले व्यू में जो साइड रोड के साइड की तरफ जो है आपको किचन की खिड़की देखने को मिलेगी। खिड़की के ऊपर ही एग्जॉस्ट फैन की जगह दी गई है। किचन में भी जो है आपका देख सकते हो कि ये कार्निश और पी ओ पी का काम किया गया है, फैनलिंग लगाई गई है। और किचन जो है बहुत ही खूबसूरत तरीके से बनाया गया है। इसमें टाइल्स भी बड़े सुंदर तरीके का लगाया गया है। इसमें देखिए कुछ वाइट टाइप के टेक्सचर में ग्रेनाइट को चूज किया गया है। और देखिए किचन को थोड़ा सा उठा के लगाया गया, दो इंच तकरीबन फ्लोर से उठा के जो है किचन को बनाया गया है और ऐसे ही बनाया जाता है। इसी प्रकार से ही आप भी हो सके तो करवाइएगा काम, बाकी आपकी पसंद है किस प्रकार से आपको सही लगे। और ये डाइनिंग वाली जगह है, हॉल से जुड़ा हुआ ही है डाइनिंग वाली स्पेस। डाइनिंग के ऊपर फॉल सीलिंग आपको दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके की फॉल सीलिंग किया गया है इस मकान में। दोस्तों डाइनिंग से ही आपको पीछे के लिए एक वॉश एरिया प्लस एक गेट है बाहर जाने के लिए, देख सकते हो आप। यही से जो है मेन रोड पे जा सकते हो। मैंने साइड व्यू दिखाया था, साइड व्यू में यही खिड़की और यही दरवाजे आप देख पा रहे थे। तो यहाँ से कुछ बाहर जाने की भी व्यवस्था है और ग्रेनाइट के ही इसमें भी चौखटें लगाई गई है। दोस्तों अभी लेके चलता हूँ मैं ऊपर आपको। ग्राउंड फ्लोर में यही था एक कमरा अटैच टॉयलेट के साथ, एक common toilet plus hall dining और आपका ये किचन हो गया और एक वॉश एरिया, वॉश एरिया से बाहर जाने के लिए एक गेट। यही है ग्राउंड फ्लोर पे। फर्स्ट फ्लोर पे मैं आपको लेके चलूँगा। सीढ़ी बाहर से ही है, पोर्च से ही आपको सीढ़ी मिलेगा ऊपर जाने के लिए। मेन गेट से होते हुए जैसे ही आप बाहर निकलोगे, फर्स्ट जो है राइट हैंड साइड में ऐसे होते हुए आप फर्स्ट फ्लोर पे पहुंच पहुंच जाओगे। मैं सीढ़ी से लेके चल रहा हूँ अभी आपको फर्स्ट फ्लोर पे। जीने पे देख सकते हो आप कुछ टेन ब्राउन टाइप के जो है टेक्सचर में ही ग्रेनाइट है। ग्रेनाइट का नाम क्या है इसका मुझे पता नहीं है, आइडिया नहीं है कुछ। आपको जैसा ग्रेनाइट अच्छा लगे वो आप लगा सकते हो, लेकिन जीने में हो सके तो ज़्यादातर कोशिश करना कि आप एंटी स्किड वाली ग्रेनाइट जो होती है, ये जो टप्पे हैं, इन टप्पों पे एंटी स्किड वाले ग्रेनाइट लगाने की कोशिश करें। इससे होगा क्या, पुराने वीडियो में भी मैं बोलते आया हूँ, इससे होती क्या है, थोड़ी बहुत पानी या फिर कभी भी फिसलन होने के चांसेस जो होती है बहुत ही कम हो जाती है इस इनके मुकाबले। जीने से चढ़ते ही सबसे पहले तो आपको ये elevation की तरफ आप बाहर से देख सके थे, वही वाली खिड़की है ये, ग्रेनाइट से पैनलिंग की गई है, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही लाजवाब तरीके से बनाया गया है इसको। लुक में चार चांद लगा रहा है ये खिड़की। दोस्तों इसके बाद जैसे ही आप फर्स्ट फ्लोर पे आओगे, आते ही सबसे पहले आपको बालकनी देखने को मिलेगी। ये फर्स्ट फ्रंट की तरफ है बालकनी, ये बालकनी देखने को मिलेगी। बालकनी की चौड़ान जो है तकरीबन तीन फीट है, तीन फीट के आसपास इसकी चौड़ान है। और ये बालकनी के रेलिंग लगने के लिए ग्रेनाइट के जो है एक वो बनाया गया है, रेलिंग बैठने के लिए, उसको ठिया बोल सकते हो या फिर उसको सेट होने के लिए उसके elevation के अकॉर्डिंग जो है तकरीबन आठ इंची ऊपर तक चुनाई करके उसके ऊपर जो है गिट्टी ढलाई करके उसके ऊपर ग्रेनाइट लगाया गया है। और उसी के साथ साथ रेलिंग की हाइट की जो होती है तीन फीट एक मीटर की हाइट के तकरीबन उस तरफ जो मेन रोड के साइड है, मेन रोड के साइड में पाया बनाया गया है, वहीं से एस एस रेलिंग लगते हुए इस दीवार पे रेस्ट होने वाली है। दोस्तों चलते हैं अंदर के तरफ। जैसे आप थोड़े से ऊपर आएंगे जीने से आने के बाद राइट हैंड साइड की ये जो पैसेज है जहाँ पे नीचे हमने पोर्च देखे थे, पोर्च वाली जगह है, स्टेयर की यही जगह है वो। और यहीं से ही आपको जो है राइट हैंड साइड में फर्स्ट बेडरूम देखने को मिलेगी। लेके चलता हूँ आपको मैं अंदर। और देखिए इसमें जो है आपका प्लाईबोर्ड और सनमाइका से इसमें वुडन पैनलिंग होके जो है इसकी जो है चौखटें बन रही है, अभी काम चालू है इसका। दोस्तों ये हो गई आपकी ऊपर का फर्स्ट बेडरूम। इसमें अटैच टॉयलेट है, टॉयलेट भी है, इस बाथरूम भी है इसमें। दोस्तों फ्रंट elevation से ये विंडो आपको देखने को मिलेगी। विंडो बहुत बड़े साइज का है, ये तकरीबन आपका पाँच बाई पाँच का विंडो है, देख सकते हो आप, आप इस प्रकार से कुछ विंडो। और विंडो में बढ़िया तरीके से आपका ग्रेनाइट से पैनलिंग की गई है और एम एस के इसमें ग्रिल लगाई गई है। ग्रिल की जो रॉड है, रॉड की साइज है दस एम एम की। दस एम एम से नीचे की रॉड ना लगाए आप विंडो में। कम से कम मेरा कहना आपसे ये है कि नीचे नहीं जा, ऊपर नहीं जा सकते हो तो कम से कम दस एम एम के रॉड तो होना ही चाहिए। और यही वो दरवाज़ा है जिससे मैं अभी एंटर हुआ था अंदर, देख सकते हो दरवाजे के साइड साइड में स्विच बोर्ड है। और इसका फॉल सीलिंग भी मैं आपको दिखाऊंगा अभी, इस किस प्रकार से इस बेडरूम की फॉल सीलिंग की डिज़ाइन की गई है। उससे पहले मैं आपको टॉयलेट में लेके चलता हूँ। दोस्तों ये है टॉयलेट। टॉयलेट के दरवाजे को ग्रेनाइट से बनाया गया है, बड़े ही स्मार्ट तरीके से काम किया गया है इस बंगले में, देख सकते हो। क्यों बनाया जाता है बाथरूम में ग्रेनाइट के डोर्स? आप एटलीस्ट बाथरूम में ग्रेनाइट के डोर आपको बनाना चाहिए। और जितने भी वॉश एरिया वगैरह जहाँ पे पानी का कांटेक्ट रहता है वहाँ पे आप कम से कम ग्रेनाइट के चौखटे बनवाइए, क्योंकि ग्रेनाइट जो होती है देख सकते हो ये जो नीचे की जो एरिया है इतनी दो ढाई फीट तक सड़ जाती है पानी के कांटेक्ट में। देवास सेक्शन या फिर इस तरीके की लकड़ी के अगर चौखटे आपकी होगी तो दो ढाई फीट तक सड़ जाएगी आपकी चौखट। इसीलिए हमेशा कोशिश करें जहाँ पे भी पानी के संपर्क में आना है आपके चौखट, वहाँ पे आप ग्रेनाइट के चौखटे ही लगाए। प्रेफरेंस वही है मेरा हमेशा से। टॉयलेट में बढ़िया डिजिटल टाइल्स से जो टाइलिंग की गई है, डिजिटल टाइल लगाई गई है, देख सकते हैं कुछ ग्रेनाइट के मार्बल के टेक्सचर में है टाइल्स। और साइज है इसकी दो बाई चार की। इस बंगले में एक चीज़ आपको बताना मैं भूल गया हूँ, जितने भी बेडरूम और जितने भी आ, मतलब रहने वाले क्षेत्र हैं उनमें पूरे दो बाई चार के डिजिटल टाइल्स का उपयोग किया गया है। बाकी जो कॉमन एरिया है उनमें दो बाई दो के टाइल्स वुडन टेक्सचर में यूज़ किया गया है, वो भी मैं आपको डिटेल में दिखाऊंगा।
देख सकते हैं दोस्तों, कुछ इस तरीके से स्पेशल लगी हुई है। टॉयलेट में जो ग्रुप्स देख रहे हो आप, कुछ ग्रुप्स देख रहे हो आप, स्पेशल बोलते हैं इसको, स्पेशल लगी लगाई हुई है। इसमें इपॉक्सी वगैरह की फिलिंग होगी। टॉयलेट में ये मिक्सचर के सेटअप है, ऊपर एक शॉवर है, आपका शॉवर के पॉइंट दिया हुआ है। वहाँ पे आपकी जो है डब्ल्यू सी लगने वाली है और डब्ल्यू सी के ऊपर वो देख रहे हो आप दो पॉइंट यहाँ पे दिख रही है, वहाँ पे आपका गीजर लगने की व्यवस्था है और गीजर को सप्लाई देने के लिए ये पावर सॉकेट बनाया गया है। और इसी तरफ मेन रोड के तरफ आपको छोटा सा एक रोशनदान देखने को मिलेगा। रोशनदान के बगल में देख सकते हो ये जो है वेंटिलेशन के लिए जो भी आपके एग्जॉस्ट फैन लगेंगे उसको कनेक्शन देने के लिए सीलिंग रोड्स लगी हुई है। दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट वाले बेडरूम में। क्या है नेक्स्ट वाले बेडरूम में आपको लेकर चलता हूँ। देखिए इसका फ्लोर टाइल्स ये है। अच्छा सॉरी दोस्तों, मैं इसका फॉल सीलिंग दिखाने की दिखाने का बोला था आपको, फॉल सीलिंग दिखा दूँ। उससे पहले ये देखिए, ये डिजिटल टाइल्स लगी हुई है दो बाई चार साइज की, देख सकते हो। यहाँ से लेके वहाँ तक जो है आपका चार फीट है और इस तरीके से इस तरफ से इस तरफ जो है आपका दो फीट है। तो दो बाई चार की जो है डिजिटल टाइल्स का इस्तेमाल किया गया है पूरे फर्श पे। वॉल टाइल्स भी जो है आपका दो बाई चार की यूज़ किया गया है। दोस्तों देख दिखाता हूँ मैं आपको इसका फॉल सीलिंग किस टाइप से किया गया है। दोस्तों अभी जो देखा आपने, ये इसका फॉल सीलिंग का डिज़ाइन था। कैसा लगा आपको बताना जरूर मुझे कमेंट करके। और देखिए कॉमन एरिया में वुडन टेक्सचर में दो बाई दो की टाइल्स, यानी कि दो फीट लंबाई बाई दो फीट चौड़ाई की टाइल्स लगाई गई है सारे जगह पे। जितने भी कॉमन एरिया है वहाँ पे दो बाई दो की टाइल्स लगाई गई है। और जितने भी कॉमन दरवाजे हैं उन दरवाजों पे जो है आपका सनमाइका और प्लाईवुड से दरवाजे की चौखटें बनाई गई है। बाथरूम और वॉश एरिया वाले जितने भी दरवाजे हैं आपकी, उनमें जो है ग्रेनाइट की पैनलिंग होके चौखटें बनाई गई है। वही जो नीचे अपन ने देखे थे सेम जैसा है वैसा ही अभी अपन देख रहे पा रहे हैं। जीना right hand side sorry left hand side से निकलते हुए ऊपर की तरफ चली गई है और ये राइट हैंड साइड की तरफ मेन डोर है ऊपर के जो हॉल का। और हॉल के साइड में एक खिड़की है, खिड़की तकरीबन तीन बाई पाँच की हाइट साइज की है और खिड़की में ग्रेनाइट की पैनलिंग हुई है। दोस्तों देख सकते हो आप, वही दो बाई चार के साइज की टाइल्स लगी हुई है। और ये है फर्स्ट फ्लोर का हॉल, दिखा रहा हूँ मैं हॉल का व्यू, देख लो एक बार आप, उसके बाद इसके डिटेलिंग में बात करेंगे।
इसकी साइज है तेरह फीट बाई चौदह फीट की हॉल की साइज है फर्स्ट फ्लोर का। फर्स्ट फ्लोर के हॉल से होते हुए आप पीछे तरफ जाने के जाने का रास्ता है। दरवाज़ा देखिए, वही आपका सेम पैटर्न है जो मैं बता चुका हूँ इससे पहले भी, वही चीज़ें। थोड़ा सा आगे आने के बाद आपको सेकंड नंबर का बेडरूम मिलेगा इस मकान का। यह है इस मकान का सेकंड नंबर का बेडरूम। इस मकान में जो है साइड व्यू होने के मतलब साइड वाली कॉर्नर वाली प्लॉट होने के कारण आपको एक एडवांटेज मिल रहा है। वो एडवांटेज का प्रयोग अभी किया गया है या फिर उसका इस्तेमाल अभी किया गया है, मैं अभी दिखाता हूँ आपको। टाइल वही पैटर्न चल रही है, वही टाइल है, सारी चीज़ें वही है। दोस्तों यहाँ से आपको इसका टॉयलेट मिलेगा इस वाले बेडरूम का, देख सकते हैं डिजिटल टाइल्स है, पैटर्न आपका वही है, लगने का जो थीम है सब कुछ वही है, खाली इसमें जो डिज़ाइन है मतलब इसका जो टेक्सचर है टाइल का वो अलग है, सारी चीज़ें वैसे के वैसे है। और इसके साथ जो है आपका ये बालकनी देखने को मिलेगा। मास्टर बेडरूम होने वाला है दोस्तों ये वाली इस बंगले की। फर्स्ट फ्लोर पे है मास्टर बेडरूम, ये है इसका मास्टर बेडरूम, देख सकते हैं आप। यहाँ पे भी आपका एस एस रेलिंग लगने की प्रोविज़न है, छोड़ा गया जगह एस एस रेलिंग लगाने के लिए। ग्रेनाइट से प्रॉपर उसकी जगह बनाया ली गई है पहले ही। और यहाँ पे लगेगी इसका एस एस ग्रिल और सॉरी रेलिंग। और यहीं से जो आप मेन रोड देख सकते हो, मेन रोड मैं आपको फ्रंट का व्यू कुछ उस जगह से खड़े होके दिया था, आपको अब आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से मैं जो है मकान के अंदर आया हूँ, इस जगह पे किस तरीके से अभी पहुँचा हूँ और ये इस जगह होने वाली है। बाहर से मैं ये बालकनी आपको दिखा दूंगा elevation के साइड elevation में। दोस्तों चलते हैं ऊपर, इसके ऊपर क्या है वो भी मैं आपको दिखा दूँ। फर्स्ट फ्लोर पे यही चीज़ था और इसके जो है बेडरूम के फॉल सीलिंग में मैं आपको एक बार दिखा दूँ किस तरीके की फॉल सीलिंग की गई है। तो दोस्तों ये है इसका फॉल सीलिंग, अभी आपने देखा है। और बेडरूम में बहुत बड़ी सी खिड़की है पाँच बाई पाँच की साइज की, और ग्रेनाइट से इसकी भी पैनलिंग की गई है। और एम एस की इसमें ग्रिल लगी है, लोहे की ग्रिल लगी है, दस एम एम की इसमें भी रॉलें लगी है। सारे जगह पे एक ही चीज़ें यूज़ की गई है, अलग अलग नहीं किया गया है, ये अच्छी बात है। दोस्तों हॉल से निकलते ही आपको ऊपर जाने का रास्ता मिलेगा। जीने से होते हुए मैं आपको लेके चल रहा हूँ अभी ऊपर। देखिए दोस्तों ऊपर आते ही आपको elevation की उसी खिड़की के ऊपर सेम उसी पैटर्न में ही उसी साइज की दूसरी खिड़की देखने को मिलेगी। फ्लोर वाइज फ्लोर, हर फ्लोर पे ये खिड़की आपको देखने को मिलेगी। ऊपर आने के बाद दोस्तों ये हो गई आपका टावर। टावर के एरिया, जो टावर नीचे से चले आ रहा था वही सेम है, वही एरिया है और टाइल का पैटर्न भी वही है।
और टावर से होते हुए पीछे जाने की रास्ता है। अभी चलेंगे अपन पीछे और देखेंगे पीछे और क्या क्या चीज़ बनाई गई है। एक तो एक एम एस लेडर है ऊपर जाने के लिए, पीछे एक सेटअप है, वो सारी चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ अभी किस प्रकार की क्या बना। ऊपर इसके ऊपर वाटर प्रूफिंग कर चुके हैं, जीरा I T वाली वाटर प्रूफिंग इसके ऊपर हो चुकी है, देख सकते हो आप। वाटर प्रूफिंग की क्यूरिंग के लिए पानी को वहाँ से जो है ब्लॉक कर दिया गया है ताकि इसके ऊपर पानी बनी रहे और इसके ऊपर जो प्रॉपर तरीके से क्यूरिंग हो जाए। एक बार क्यूरिंग होने के बाद ये जो पानी है पानी को निकाल दिया जाएगा और इसके ऊपर से जो सीड़न वाली जो चीज़ें है वो सीड़न होना बिल्कुल भी खत्म हो जाएगी। ऊपर एक कमरा है, एक बेडरूम है और बेडरूम का फॉल सीलिंग देख लो आप। बेडरूम का फॉल सीलिंग किस डिजाइन में, हर जगह पे जो फॉल सीलिंग है वो अलग अलग डिजाइन का है, देख पा रहे हो जैसे आप। और टाइल का पैटर्न भी वही है और कमरे की साइज वही चौदह बाई तेरह फीट छः इंची का टाइल कमरे की साइज है, पाँच बाई पाँच का खिड़की है। नीचे के बेडरूम को जैसे हमने देखा था एस बिल्कुल वैसे ही सेम एग्जैक्ट वही पैटर्न चलता हुआ आ रहा है। ऊपर भी वही ग्रेनाइट के यहाँ पे चौखट मिलेगी आपको। टॉयलेट उसी टॉयलेट के ऊपर ये टॉयलेट होने वाली है आपकी और उसी बालकनी के ऊपर वही बालकनी रखी गई है, सेम वही ग्रेनाइट लगाई गई है। यहाँ पे रेलिंग लगने वाली है आपकी। और यहाँ से आपको मेन रोड का इससे पहले जो नज़ारा दिखा चुका था वही है नज़ारा, आप देख पा रहे हो दोस्तों। तो ये था अठारह बाई पैंतालीस प्लॉट एरिया साइज में ढाई मंजिल मकान। सारी चीज़ें आप समझ पाए हो कि कैसे क्या बनाया गया है, क्या डिज़ाइन किया गया है, सारी चीज़ें आप जानकारी इस वीडियो में आपको मिला है। दोस्तों अभी मैं आपको मिलाने वाला हूँ इस मकान का पूरा जो मकान को जो रेडी करने में जिनका विशेष भूमिका रहा है उनसे। यह है हमारे राजेश भैया। राजेश भैया ने ये मकान को कंप्लीट किया, सारे मकान को इन्होंने कंप्लीट किया। जो भी इसमें कारीगरी देखे आपने तो राजेश भैया का ही जो है इसमें आइडियाज़ है। राजेश भैया पर्सनल पूरे मकान का टेंडर और कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं और मकान को बना के रेडी करते हैं। राजेश भैया का नंबर मैं नीचे डिस्प्ले पे दे दूंगा, आपको भोपाल शहर में कहीं पे भी मकान बनाना हो आप राजेश भैया से संपर्क कर सकते हैं। ऑल पूरा टोटल आपको की हैंडओवर करते हैं, खाली आपको ड्राइंग जो है आपके हिसाब से प्रोवाइड करना है। राजेश भैया से कुछ सवाल पूछेंगे अभी और राजेश भैया आपको वो सवालों का जवाब देंगे। भैया सबसे पहले तो आपका अपना परिचय दीजिए।
मेरा नाम राजेश गुर्जर है, मैं प्रॉपर भोपाल से हूँ और सिविल इंजीनियर हूँ। मैं विद मटेरियल काम लेता हूँ।
जी राजेश भैया, पूरे भोपाल क्षेत्र में आप काम ले लेंगे? पूरे जहाँ पे भी भोपाल क्षेत्र से बाहर आप काम लेते हैं क्या?
हाँ, पूरे भोपाल से। हाँ, हरदा में चल रहा है काम trending में भी लेता हूँ, मैं बाहर भी लेता हूँ भोपाल।
जी जी। क्या कैसे क्या रेट वगैरह रहता है राजेश भाई?
रेट के मामले में साढ़े चौदह पंद्रह सौ रुपये रेट रहता है।
अभी जो हमने वीडियो में कवर किया है ये मकान का, ये साढ़े चौदह सौ पंद्रह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट स्लैब एरिया के हिसाब से।
हाँ हाँ, पंद्रह सौ हाँ, स्लैब एरिया के हिसाब से पंद्रह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट रेट चलता है।
अच्छा, ये डिज़ाइन वगैरह क्या आप ही का है कि आप किसी architect से बनवाया है?
ये architect से डिजाइन बनवाया है, बाकी पूरा एक्टिवेशन करने का काम मेरा है।
अच्छा अच्छा, बहुत ही अच्छा लगा आपसे बात करके राजेश भाई। तो दोस्तों आपको अगर भोपाल शहर में कहीं पे भी मकान बनाना हो या फिर हरदा टिमन्नी साइड में भी आपको मकान का कार्य करवाना है, आपको घर का कार्य करवाना है, तो राजेश भाई से आप मिल सकते हैं। और राजेश भाई का नंबर डिस्प्ले पे मैं अभी दे दूंगा, आप उस नंबर पे फ़ोन भी कर सकते हैं, फ़ोन करके उनसे पूछ भी सकते हैं कि कितना क्या खर्चा आएगा वगैरह वगैरह। ड्राइंग बस आप प्रोवाइड करिए, पूरी एग्जीक्यूशन राजेश भाई का होगा। मकान आपको एज पर ड्राइंग बना के देने का जो है रोल वो राजेश भाई का रहेंगे। नमस्कार राजेश भाई। अभी तक जो है मकान बनाने में इस मकान में खर्चा तकरीबन जो है बाईस लाख अस्सी हज़ार तक खर्चा हो चुका है। बाईस लाख अस्सी हज़ार में अभी तक का ये काम आप हम करवा पाए। इसमें जो है आपको मैं अच्छे से बता दूं, इस काम में आपका चुनाई, प्लास्टर, Structure और इसमें फ्लोरिंग का ही इंक्लूड किया गया। इसमें जो अंदर के जो है पुट्टी प्लस ये जो वुडन के काम देख रहे हो ये इंक्लूडेड नहीं है। इसका बनने के बाद, ये सारी चीज़ें कंप्लीट होने के बाद मैं आपको बता दूंगा उसमें भी कितना खर्चा आया है, पूरे मकान को कंप्लीट रेडी करने में कितना खर्चा क्या आया है वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो बताना कैसा लगा आपको वीडियो, और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना। कमेंट ये करना कहाँ पे किस पोजीशन पे आपको क्या कमी दिखी है और क्या चीज़ आपको अच्छा लगा, वो सारी चीज़ें मुझे कमेंट करके आप बता सकते हो। और अपने परिवार, दोस्त, यार जो भी है जिनको मकान बनाना है या फिर मकान बनाने का सोच रहे हैं तो उनसे आप शेयर कर सकते हो कि इस प्रकार की भी डिज़ाइन हो सकती है आप बनवाने के लिए, आप उनको पसंद है तो बनाएंगे। और बाकी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करना, जरूर सब्सक्राइब करना। आपका एक सब्सक्राइब और एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है इस तरीके की वीडियो बनाने में। तो दोस्तों मिलते हैं और एक ऐसी ही वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार।